हाई गाईज वेल्कम बैक टू माई चैनल और आज हम बनाने जारे हैं मिक्स वेजटेबल कोड़ते यह एक में कोर्स रेसिपी है और वेजटेरिंस के लिए एक पर्फेक्ट रेसिपी है लंच या डिनर के लिए चली आयो देखते हैं कि कैसे इसको बनाना है सबसे पहले हम ग्रेवी बिनाएंगे तो उसके लिए मैंने एक पान को गरम होने रख दिया है मैं डाल रहे हूँ तीन चमच तेल तीन चमच मैं आड करूंगे बटर जैसे यह गरम होगा मैं डालूंगे एक तेज कत्रा पांच लॉंग पांच हरी इलाइची दो हरी मिर्च तीन प्याज जिनको मैंने रफली चॉप कर लिया है दस से बारा लसुन और बारा से पंदरा मैंने आपे काजू लिये हैं आपको इन सभी इंग्रीडिंट को हाई फ्लेम पे ही पकाना है जत्तके जो प्याज है यह गोल्डन ब्राउनी हो जाती है आपको ध्यान इतना है कि हमें इस रेसिपी में किसी भी इंग्रीडियंट को बहुत ज्यादा पकाना नहीं है सिर्फ इतना कि उसका हल्का सा कलर चेंज हो जाए बट ध्यान रहें कि वह कालर डार्क नहीं होना चाहिए अब देख सिप्तेओं की प्यास जो है यह हल्की सी गोल्डन ब्राउन हो गई है और सॉप भी हो गई है इस टेस्ट पे में गैस की प्लेम को लो कर दूंगी सबसे पहले मैं इसमें डाल रहे हो एक चमच हल्दी पाउडर एक चमच कश्मीरी लाल मिच पाउडर एक चमच जीरा पाउडर इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक मिनिट के लिए इसको पका लेंगे ताकि जो मसाले है वो अच्छे से पक जाए अब मैं इसमें आइड कर रहे हूं चार पीडियम साइज के टमाटर स्वाद अनुसरा नमा इनको आपको आपको अच्छे से मिक्स करना है और टमाटर को मीडियम प्लेम पे आपको पकाना है जब तक ये मैशी नहीं हो जाता है इस देखे टमाटर मैशी हो गए है इस स्टेज पे मैं ग्यास की फेम को बंद कर दूंगे और इसको हमें खंडा करना है और ये जल्दी खंडा हो इसकी मैं डाल रही हूं दो गलास पानी इसको mix कर लेंगे और इसको अच्छे से ठंडा करके हमको grind करना है और आपको एक बात का धियान रखना है grind करने से पहले जो तेज पता है इसको हम अलब कर लेंगे अब मैंने कढ़ाई को गरम होने रख दिया है अब जो ग्रेवी अभी ग्राइंग की है उसमें हम तड़का मारने वाले हैं तो सबसे पहले मैं डाल रही हूं दो चमछ बटर इसको हलका सा गरम कर लेंगे इसमें जाएगा आधाव अद्रक तो यहां किस्था हुआ अधरक लिया है मैं इसमें आड करूंगी जो हमने ग्रेवी ग्राइंग की थी क्य बॉइल नहीं आजाता है जैसे इसमें बॉइल आने लगेगा मैं इसको ढग दूँगी और इसको मैं मीडियू टू लो फ्लेम पे पकाऊंगी एक लिस्ट 10 मिनिट हो गए है हमारी जो ग्रेवी है वो बिल्कुल रही हो गई है इस टेज पे आप चाहें तो इसकी कांसिस्टेंसी भी अज़स्ट कर सकते हैं और नमक भी टेस्ट कर सकते हैं हम इसमें डाल रहे हूं एक चमच कसूरी मेथी एक चमच गरम मसाला एक चमच मलाई यह ऑप्शनल है इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें एक करूंगे थोड़ा साहरा धनिया और जो हमारी ग्रेवी है वो बिलकुल रेडी हो गई है चलिए कोफते बना लेते हैं कोफते के लिए सबसे प्याले मैंने लिए है आधा कप पत्ता गोवी जिनको मैंने बिलकुल बारीक चॉप कर लिया है आधा कप में ले रही हूं किसी हुई गाजर आधा कप शिंडा मिर्च आधा कप मैं ले रही हूं बीन्स आप अपने चॉइस के वेजेटीबल लेसकते हैं नो हरी मिर्च इसमें में आड़ कर रहे हैं आधा कप मैश्ट पोटेटो इसमें आड़ करूंगी बारी कटा हुआ हरा धनिया इसमें एक करेंगे बुना हुआ बेसन जेनरली वाइंदिंक के लिए हम कॉन फ्लार आड करते हैं बेटाज इस रेसिपी में मैंने बेशन एक इसमें हम एड़ करेंगे आधा चमज कसूरी मेथी, आधा चमज गरम मसाला, इचमज चाट मसाला, आधा नुसार नमाख, इन सभी इंग्रीडियंस को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है, ये देखें इंग्रीडियंस मिक्स हो गए हैं पर ये जो मिक्षर है ये अभी बहुत जाधा गीला है, तो इसमें मैं थोड़ा सा ब्रेट क्रम डाल रहे हूं, तो मैंने यहाँ पर लगबग आधा कप ब्रेट क्रम लिये हैं, और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इससे जो होगा हमारी जो बाइंडिंग होगी, वो थोड़ी सी अच्छी हो जाएगी, आ और जितने भी बड़े साइज के आपको कोफते चाहिए, आप उस साइज के कोफते बना सकते हैं, यह देखिए, यह अच्छे से शेप में आ रहे हैं, इसी तरह हम सारे ही कोफते बना के तयार कर लेंगे, आप देख सकते हैं, मैंने सारे ही कोफते को शेप दे दिया है, अब इसको फ्राई करने से पहले, मैं एक बार ब्रेड क्रम्स में इसको कोट करूँगी, तो इसी तरह एक कोफता ले लिए और यहाँ पे मैंने ब्रेड क्रम्स लीए हैं, इसको आप अच्छे से कोट कर इससे जो आपके कोफते हैं वो क्रिस्पी बनेंगे, एकसेस ब्रेड क्रम्स को निकाल दीजे और आपका कोफता फ्राइ करने के लिए रख दिया है, और तेल को आपको अच्छे से गरम कर लेना है, एक बर तेल गरम हो जाए तो फ्लेम को हम थोड़ा सा मॉडरेट उसमें ला आप देख सकते हैं कि कोफता जो है वो फट नहीं रहा है, मतलब हम अमारी जो बाइंडिंग है वो बिलकुल बराबर है, तो आप हम इसी में और कोफते आइड कर देंगे यह देखिए इस तरह से कोफते बिलकुल रेडी हो गए है और यह बढ़िया गोल्डन ब्राउन कलर आया है, चलिए सारे कोफतों को इसी तरह हम फ्राइ कर लेते हैं कर दो कर दो दो आप है